कि ये सटिल लाइप कि और 3D और टूडी में क्या फड़क होता है उसका बारे में बताएंगे तो तो थे लेप कैसे किया जाता है उसका एक वीडियो बनाएंगे आपको को पूरा बात समझा देंगे कैसे कि स्टील लाइब सजाय जाता है या कैसे मॉडल को बैठाया जाता है उसका उपर एक पूरा भीव हम डिटेल में बताएंगे दोनों का बारे में अभी जो बता रहे हैं वह अच्छा से बात को सुनिएगा मेरा नाम है आर्टिस्ट चंदन सर्मा मेरा एक यूट्यूब चैनल है तो प्लीज सर्सक्राइब एंड लाइक एंड सेयर तो शुरू करते हैं तो यह है ड्रॉइंग कॉपी एक तो इसका जो सर्फेस है यह द्रॉइंग का भासा में इसको चित्र पॉट बोला जाता है जिसमें ड्रॉइंग किया जाता है उसको चित्र पॉट बोला जाता है यह कैन्वस बोल सकते है जिसमें किया जाता है उसको अलग-अलग नाम थोड़ा बहुत है अलग-अलग भासा में तो यह ड्रॉइंग कॉ बोला जाता है तो डाइमेशन पहले बता रहे हैं तो डाइमेशन क्या होता है जैसे आप लोग बहुत सुने होंगे 3D 2D जो बोला जाता है 2 Dimension, 3 Dimension वो 3D Drawing जो बोला जाता है तो उसका बारे में आज समझा रहे हैं बाद में इसका डीटेल में वीडियो Drawing करके बता देंगे तो ये तो है अगर Flat अगर सामने से आप देखिएगा तो ये Flat जो Surface है ये One Dimension है आपको और कोई Dimension नहीं दिख रहा है इधर का भी नहीं, इधर का भी नहीं ना इधर का, ना इधर का अब थोड़ा से एंगल कर दे रहे तो इसमें आपको 2 Dimension दिख रहा है 1, 2 तो ये हो गया 2 Dimension ठीक है? ये One and Two ये Two Dimension अब अगर इसको थोड़ा से और ऐसे एंगल कर दिए तो अब आपको 3 Dimension दिखेगा 1, 2, 3 ये Three One, Two and Three Three Dimension तो आप ये ऐसे कीजिए तो One, Two and Three बैक देखेगा तो ऐसे Dimension से आप Drawing कर सकते हैं तो इसको जैसे रख दिए तो रखने का बाद आपको क्यार क्या दिखाई दे रहा है हम जैसे रखे हैं आपको One, Two and Three दिखाई दे रहा है ठीक है? One, Two and Three One, Two and Three Three Dimension अगर इसको हम ऐसे स्टेट आपका इमे कर दिए तो One and Two ये अलग हो गया तो थीडी करने के लिए आपको सबस्वें Three Dimension में ड्रॉइंग करने पड़ता है ये एक बॉक्स है बॉक्स का Three Dimension Human Body का भी अलग होता है Three Dimension Human Body का कैसे है? जैसे मेरा फेस देख सेखता है तो मेरा फेस अभी फ्रॉंड है तो अभी ये फ्रॉंड One Dimension और ये दोनों तरब थोड़ा थोड़ा One Dimension and Two Dimension Total Three One, Two and Three Three Dimension ठीक है? तो ऐसे करके ड्रॉइंग किया जाता है तो अब स्टील लाइब जब बैठा जाता है स्टील लाइब जब ड्रॉइंग स्टील ड्रॉइंग किया जाता है स्टील लाइब का तो उसका सरफेस एक टेबिल का उपर बैठा के उसको अच्छा से उसको सजा के उसका लाइटिंग का सोर्स डाल के उसको किया जाता है तो उसका बारे में एक वीडियो बनाएगे और एक मॉडल को बैठा के कैसे ड्रॉइंग किया जाता है उसका उपर भी वीडियो बनाएंगे यह next वीडियो बनाएंगे तो अभी एतना ही और भी अगर कुछ जानना है आप कॉमेंट करके बहुल सकते हैं आपको बता देंगे या उसका उपर वीडियो बना देंगे आप देखिए and share and like